Exercise 1.1, question number 5 देखते हैं, check whether the relation R in the set of real numbers, so set of real numbers को हमने ऐसे दिनोट किया है, R बना के एक line, define by the relation R equal to, it is a collection of order pair, A, B, such that the first element of the order pair is less than or equal to cube of the second element of the order pair, इस तरसे हम इसको पढ़ते हैं, ताकि छोड़ा सा clear हो जाए, सबसे पहले हम देखेंगे कि यह relation में, इसका मतलब किया, इसमें relation में वो element आनी चाहिए, इसमें second order pair, जो है, first order pair, मतलब इन दोनों दे relation यह hold करे, A less than equal to B cube, तो सबसे पहला जो हम देखेंगे कि reflexive हमारा होगा कि नहीं होगा, तो देखें, अगर हम order pair लेते हैं, क्योंकि इसमें A और दी हमारे visual number से आएंगे, तो 1,1, 2,2, 3,3 and so on, इस तरह कि तो order pair इसमें contain हो रहा है, इसमें क्योंकि बहुत सारे ऐसे order pair होंगे, जो कि इसमें reflexive नहीं होगा, क्यों, जैसे हमारे पास, मान लीजे, 1 by 2,1 by 2 है, तो 1 by 2,1 by 2, अगर इसमें R में होगा, if, तो हम लिखेंगे, if 1 by 2,1 by 2 belongs to R, then हमारे पास जो condition हो, यह हमारा A होगा, यह B होगा, तो A less than B cube होना चाह यह, तो जैसा कि आप देख रहे हैं, तो यह तो 2 नहीं है, क्योंकि 1 by 2 हमारा, 1 by 8 से strictly greater गया, therefore, हम कहेंगे कि यह order pair, 1 by 2, 1 by 2, does not belongs to R, therefore, 1 by 2 is not related to 1 by 2, यह इसका मतलब हुआ, therefore, आप देखें, यह से एक order pair, नहीं आएगा, 1 by 3, 1 by 3 नहीं आएगा, therefore, it is not reflexive, तो यह हमारे प symmetry में हमारे पास क्या story गाएगी, जैसे वाली यह आपने order pair लिया, 1, 2, तो symmetry की कहता है, अगर 1, 2 है, तो इसका just ultra भी होना चाहिए, then, to check, that 2, 1 belongs to R or not, तो R relation में belong नहीं करेगा, 1, 2, 1, 2 तो belong करेगा, because 1 is less than 2 cube, यह condition में satisfy होगे, यह less than 2 cube है, but, क्या 2 हमारा 1 cube से less होगा, तो answer is no, therefore, 1, 2 belongs to R, but it does not imply that 2, 1 belongs to R, therefore, हम कहेंगे, it is not symmetric also, symmetric भी हमारा नहीं होगा, फिर इसके बाद third part देखते हैं, कि third part में हमारे क्या है, हमें transitive देखना होता है, equivalence वैसे भी check करने के लिए reflexive symmetric transitive तीनों एक साथ hold करना चाहिए, तो transitive relation के लिए, फिर से भाई, हमारे पास A, B हमारा R में होना चाहिए, such that A less than BQ, less than equal to BQ, अब हम देखेंगे इसमें, कि हमने एक order pair, माली अगर आप natural numbers का लेते हैं, तो आपको condition hold कर सकती है, जब आप natural numbers के अलावा rational numbers की बाद सोचते हैं, तब condition यहां fail होती है, because real numbers में हमें कोई भी चीज़, अगर कोई real numbers सिस्ता हो, हमें कभी भी किसी question न दिया होता है, तो कोशिच यह करने चाहिए, कि आप Q and Q complement पे नदर जरूर डालें, इन दोनों पे देखना जरूर चाहिए, इससे आपको condition fail होने के chances मिल जाते हैं, तो अगर हमने order pair माल लिजे लिया, एक 3,3 by 2, क्योंकि हमें reflect टांस्ट्यूव के लिए क्या check करना है, कि अगर A,B हमारा relation में हो, B,C हमारा relation में हो, तो ये imply करें कि A,C भी हमारा relation में होना चाहिए, तो 3,3 by 2 एक order pair में लिया, और दूसरा order pair में लिया, 3 by 2,5 by 2, और भी बहुत सारे आप example construct कर सकते हैं, तो check करेंगे 3 by 2, 3,3 by 2 क्या relation में है, तो 3,3 by 2 अगर order pair relation में है, तो 3 हमारा 3 cube by 2 cube से कम होना चाहिए, तो आप आसानी से देख भी सकते हैं, कि 3, जो है हमारा, 3 cube कितना होगा हमारा 27, 27 upon 8, इससे कम है, इसको आप calculate करेंगे, 3 point something आए, इससे कम है, इसी तरह तो 3 by 2, 5 by 2 भी क्या R में होगा, तो 3 by 2 less than 5 cube upon 2 cube होना चाहिए, तो ये कितना होगा, 125 upon 8, naturally 3 by 2 1.5 है, तो ये हमारा 1.5 से बहुत जादा हो देखोर हम कहेंगे कि 3 by 2, 5 by 2 is also belonging to relation, तो हमको क्या show करना है कि 3, 5 by 2, क्या 3, 5 by 2 हमारा होगा, उसमें R में, तो relation R में होगा कि नहीं होगा, ये देखें, 3, 5 by 2 हमने चेक किया, तो 3 क्या less than 125 by हमारा 8 होता है, तो answer is yes. अब देखें, इस order pair में condition हमारी true होगा, तो अब हमें ये सोचना है, कि क्या, ऐसा कोई order pair दूसरा exist करेगा, जिसमें ही condition fail होगा, तो answer is yes. तो ये मैंने इसलिए आपको बताया, जिसमें लिए 3, 3 by 2 हमने लिया, ये हमारा relation में होगा, and हमने लिया 3 by 2, 6 by 5, तो ये देखें, ये भी हमारा relation में होगा, but क्या ये imply करेगा, कि 3, 6 by 5 हमारा relation में होगा, तो बस ये आपको चेक करना, तो कैसे चेक करेंगे, 3 is less than, equal to 6 cube divided by 5 cube, 6 cube divided by 6 cube कितना होता है, 2, 1, 6 होगा, और ये 1, 2, 5 होगा, तो आप देख सकते हैं कि ये 2 times भी नहीं जा रहा है, इसका मतलब ये inequality, इस case में hold नहीं की, तो आपको वो example डूनना है, जिसमें आपका रिफ्लेक्सिव, ट्रांसिटिव relation की condition फेल हो रही, तो देखें, ये हमारा 3, 6 by 5 R में relation में नहीं जा रहा है, इसका मतलब ये transitive नहीं होगा, तो इस question में आपको transitive के लिए हमने बताया कि पहले आपने एक example construct किया, जिसके लिए आपको ये pair मिल रहा है, कि A, B हमारा R में है, B, C R में है, और A, C भी R में आ रहा है, लेकिन एक example ऐसा मिल गया, जिसने आपकी ये condition को fail कर दिया, तो ये भी हमें आद रखना है, कि transitive relation में example वो डूढने कोशिश करनी चाहिए, जिसके लिए हमारी condition fail हो रही है, ता हम गाएंगे कि वो transitive नहीं होगा,